Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज मैं आप लोगों को पहन के दिखाने वाली हूँ ये शिफ़ॉन की साड़ी। ये शिफ़ॉन की साड़ी काफ़ी पतली वाली है, इसका फैब्रिक जो है पतला है, तो गर्मी में बहुत सारे लोग ऐसी साड़ियाँ पहनते होंगे। सो मैंने सोचा कि इस टाइप की साड़ियों का क्यों ना एक वीडियो बनाया जाए जिससे लोग आसानी से पहन सके। सो ये रही मेरी पूरी साड़ी, सिर्फ गोल्डन बॉर्डर पे है और पूरी की पूरी साड़ी प्लेन है और इसका जो है पल्लू काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगी। सो ये है फर्स्ट पार्ट, बाकी सारी साड़ी ऐसे छोड़ देना है। जो पहला पार्ट है इधर से हम टकिंग स्टार्ट करेंगे। तो अपने फर्स्ट राउंड की टकिंग देखो आप, बहुत सारे लोग इस टाइप की साड़ियाँ जो है डेली वेयर में पहनते हैं या फिर लोग बाहर जाते हुए भी पहनते हैं। वैसे इस टाइप की साड़ियों का ड्रेपिंग अगर अच्छे से किया जाए तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है ये साड़ी पहनने के बाद। सो मैंने इसमें ट्राई किया है बहुत ही अच्छे से आप लोगों को बताने के लिए। सो पीछे से मैंने सारा का सारा फैब्रिक आगे कर लिया, उसके बाद इसकी टकिंग कर रही हूँ। देखो फर्स्ट राउंड की टकिंग आपको नीट क्लीन करना है और बिल्कुल फ्लोर टच करना है, बहुत ज़्यादा नीचे आपकी साड़ी नहीं होनी चाहिए और जब आप चलते हैं तो आपकी साड़ी ऊपर भी नहीं होनी चाहिए, फ्लोर टच होना चाहिए। सो अभी चलते हैं पल्लू वाला पार्ट। तो फ्रेंड्स ये रहा पल्लू वाला पार्ट। इसके बाद इसको हम एक साथ गैदर कर लेंगे। अब इसको पीछे से घुमाते हुए अपने बाएं शोल्डर पे लेके आना है। देख सकते हैं इस तरह से, इस तरह से आपको पकड़ना है और अपने लेफ़्ट शोल्डर पे रख लेना है। और आपको अपने पल्लू की लंबाई चेक करना है, आपको जितना पसंद है आप उतना ले सकते हैं। मैंने पल्लू की लंबाई यहाँ पे इतनी रखी हुई है। इसके बाद जो अंदर का ये बॉर्डर है पतला वाला, इसको मैं आगे की तरफ इस तरह से लेके आऊँगी और मैं चेक करूँगी कि जो है जब मैं शोल्डर प्लीट्स बनाऊँ उसके बाद मेरा ये साड़ी कहीं उल्टी ना रह जाए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है। सो इस तरीके से मैं चेक करने के बाद इसको कमर पे ही टक कर दूंगी और बनाऊंगी पहले कंधे वाली प्लीट्स। कई बहुत सारे लोग सामने की प्लीट्स पहले बनाते हैं, लेकिन मैं कंधे की बनाती हूँ, जिससे जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक रहे वो मैं अपने सामने वाले प्लीट्स में एडजस्ट कर सकूँ। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने कंधे की प्लीट्स बनाना शुरू कर दिया है। पहले प्लीट्स की चौड़ाई मैंने इतनी ली है, बाकी सारे प्लीट्स उससे थोड़े से पतले हैं, जिससे अंदर जो भी छोटे बड़े अनइवन प्लीट्स बने वो छुप जाएं, वो ना दिखें। तो इस तरीके से आपको बनाना है। तो एक एक प्लीट्स मैं यहाँ पे बहुत ही नीट एंड क्लीन बना रही हूँ। देखो जो आप अच्छे से पहला प्लीट्स बना ले जाते हो उसके बाद आपको इसको अरेंज करने में भी आसानी होती है। अगर पहले ही आपने प्लीट्स उल्टे सीधे बना लिए हैं छोटे बड़े, तो आपके प्लीट्स जो है वो अरेंज करने में बहुत प्रॉब्लम होता है, उसकी अच्छी फिनिशिंग भी नहीं आती है। सो इस तरीके से मैं इसको झटक दूँगी। झटकने से सारे प्लीट्स बाहर की ओर आ जाते हैं और एक बार मैं इसको झटक झटक के पकड़ रही हूँ। आप देख सकते हैं एक एक प्लीट्स को आप पकड़ते हैं, सामने के प्लीट्स सामने खुद ही आ जाएगा। इस तरीके से मैंने अपने शोल्डर पे रख लिया है। अभी मेरा दोनों हाथ फ्री है तो मैं इस तरीके से एक बार फिर से अपने सारे प्लीट्स को अरेंज कर रही हूँ। इसके बाद यहाँ पे मैं सेफ्टी पिन से सिक्योर कर रही हूँ। सेफ्टी पिन थोड़ा सा पीछे ही लगाए। देखो साड़ी की जो साड़ी का जो फैब्रिक है वो काफ़ी ज़्यादा पतला और सॉफ्ट है, तो आप छोटे वाले सेफ्टी पिन का यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप बड़े वाले, आपको जैसे पसंद है वैसे वो हाइड हो जाएगा, दिखेगा नहीं। सो यहाँ से इस वाले बॉर्डर को मैंने बिल्कुल टाइटली खींचा हुआ है। लेकिन एक बात का आपको हमेशा ध्यान रखना है, कि जो है मैंने पीछे से खींच के अपने कमर पे इसको टक कर लिया है, थोड़ा सा ढीला ही, जिससे कि मैं अपने सामने वाले प्लीट्स को फिर से अच्छे से अरेंज कर सकूँ। एक एक प्लीट्स को मैंने अच्छे से सेट कर लिया है। तो अब बारी आती है अपने फ्रंट प्लीट्स बनाने की। फ्रंट प्लीट्स बनाने के लिए यहाँ पे मैंने इस बॉर्डर को बिल्कुल टाइटली लिया है, लेकिन आपको ध्यान रखना है पीछे से जब आप इस बॉर्डर को ले आते हैं तो बॉर्डर फोल्ड ना हुआ हो, आपको इस बात का खास ख्याल रखना है। इसके बाद मैं अपने राइट वाले लेग पे, लेग के साइड ले जाके यहाँ पे छोटे वाले सेफ्टी पिन से इसकी स्टिचिंग करते हुए सेफ्टी पिन मैंने लगाई है, इसको बिल्कुल टाइट कर लिया है। इसके बाद यहाँ से थोड़ा सा फैब्रिक उठाया है, इसको ट्विस्ट किया है। ट्विस्ट करने के बाद आप देख सकते हैं छोटे छोटे प्लीट्स दूसरी साइड बन गए हैं। और इस तरह से आप साड़ी पहनेंगे तो पतली वाली साड़ियों में वैसे भी इसका लुक बहुत अच्छा आता है अगर आप थोड़े ढंग से पहनते हैं तो। इसके बाद चलते हैं अभी फ्रंट प्लीट्स बनाने के लिए। तो सेम वही प्रोसेस रहेगा जैसे कि मैंने पल्लू वाला प्लीट्स बनाया बताया हुआ है आप लोगों को। सो इस तरीके से आपको प्लीट्स बनाने हैं। देखो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट फैब्रिक है तो आप छोटे छोटे प्लीट्स भी ले सकते हैं, बहुत ज़्यादा चौड़े प्लीट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है इस वाली साड़ी में। सो यहाँ पे सारे के सारे प्लीट्स बन चुके हैं। एक प्लीट्स मैंने ऊपर का खोल दिए खोल दिया है। इसके बाद इसको और चौड़ा करके मैं ले रही हूँ जिससे कि ये इधर उधर ना भागे, कई बार ये प्रॉब्लम होती है। सो जहाँ से इसको मुझे टक करना है, मैं एक एक प्लीट्स को बराबर से पकड़ के अपने बेले बटन के सामने इसको टक करूँगी और इसको हल्का सा शेक करेंगे जिससे अंदर की तरफ प्लीट्स अच्छे से चला जाए, नहीं तो आपका पेट मोटा दिख सकता है। सो यहाँ पे सारे के सारे प्लीट्स मैंने बहुत अच्छे से टक कर लिए हैं। एक बड़े वाले सेफ्टी पिन से अंदर पेटीकोट और सारे प्लीट्स को लेते हुए मैं सिक्योर करूँगी। इससे आपकी साड़ी बिल्कुल भी नहीं खुलेगी, आपने प्लीट्स जैसे बनाए हैं सेम वैसे ही रहेंगे। इसके बाद एक एक प्लीट्स को मैं इस तरह से पकड़ के अरेंज करूँगी। मेरे चैनल पे सारी ड्रेपिंग की बहुत सारी वीडियोज़ है, आप जाके वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। आपको हर टाइप की सारी ड्रेपिंग की वीडियोज़ वहाँ पे मिलेंगी। सो अभी आप देख सकते हैं मैं वही गाइडलाइन फॉलो करते हुए नीचे बॉर्डर तक इसको सही कर रही हूँ। और इसके बाद आप देख सकते हैं मेरा ये फाइनल लुक। सो फ्रेंड्स, पूरी की पूरी सारी ड्रेपिंग मैंने आपको दिखा दी है। और कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके बताना। अगर अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप पहली बार आए हैं। और हाँ, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना जिससे वीडियो की नोटिफिकेशंस आप तक आसानी से पहुंचती रहे। सो मिलती हूँ आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। ओम साई राम, अपना ध्यान रखना।